नमस्कार, मैं डॉक्टर नागेंद्र कुमार सिंह। आज हम बात करेंगे विकसित भारत के जो संकल्प आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लिया था, उस विकसित भारत का जो दो में पूर्ण रूप से ले जाने की तरफ हम लोग अग्रसर हों, उसके लिए देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने पांच प्रण के प्राण उन्होंने बताया था। उस पांच प्रण के जो पहला है उसमें विकसित भारत का लक्ष्य, दूसरा उन्होंने कहा कि हमें दास्ता से मुक्ति, तीसरा उन्होंने कहा कि हमें जो है अपने विरासतों पर गर्व करना चाहिए, चौथा उन्होंने कहा कि हमें एकता की भावना से कार्य करना चाहिए, पांचवा उन्होंने कहा कि हमें नागरिक बोध का ध्यान रखना चाहिए। ये पांच बिंदु हमें विकसित भारत के राष्ट्र को ले जाने के लिए उन्होंने उसके साधन बताए कि हमने विकसित भारत का लक्ष्य कैसे हासिल कर सकते हैं। इसके लिए उन्होंने बताया कि हमें अपने जीडीपी की ग्रोथ को बढ़ाना होगा, उसके स्तर को उच्च करना होगा और दुनिया हमारी तरफ देख रही है और हमें आने वाले समय में अपनी आर्थिक इकोनॉमी को ट्रिलियन में ले जाना पड़ेगा। इसके लिए उन्होंने अपने कहा कि हमें हर व्यक्ति को अपने कार्य के प्रति अपनी निष्ठा दिखानी पड़ेगी और जब हम इस निष्ठा पर कर्तव्य बढ़ेंगे तो हम एक निश्चित भारत को विकसित राष्ट्र के रूप में ले जाएंगे। दास्ता की जब मुक्ति की बात वो करते हैं तो कहते हैं कि हमारे अंदर ऐसी कोई भी हीन भावना न हो जो मैं हीनता की तरफ ले जाए। इसके लिए उन्होंने सर्वप्रथम राजपथ से कर्तव्य पथ को बदल करके वहां सुभाष चंद्र बोस जी की, नेता सुभाष चंद्र बोस की जब प्रतिमा को स्थापित करते हैं तो इससे हमारी वह जो गुलामी की मानसिकता का जो पथ था वह कर्तव्य पथ में बदला। इसके साथ ही उन्होंने नेवी का पहली बार देश के फ्लैग बदले, ऐसे कई से द्वीपों का नाम जो अंग्रेजों पर पड़ी हुई थी उसको उन्होंने बदला। तो यह एक बड़ी उपलब्धि उन्होंने हासिल करके देश को इस दास्ता से मुक्ति की तरफ ले जाने का कार्य किया था। तीसरा, विरासतों के गर्व की बात उन्होंने कही तो विरासत के जब गर्व की बात आती है तो उसके लिए हमें देखना है कि उन्होंने कहा कि हमें अपने विरासतों पर हमेशा गर्वान्वित महसूस करना चाहिए। इसके लिए उन्होंने प्रयास अपने जो धार्मिक स्थानों का उन्होंने जीर्णोद्धार से पुनरुत्थान की तरफ बढ़ाने का प्रयास किया, जिसमें काशी विश्वनाथ का कॉरिडोर हो, चाहे श्री राम मंदिर का भव्य उद्घाटन हो, चाहे वह महाकाल भैरव का कॉरिडोर हो, चाहे जगन्नाथपुरी का, इस तरह के जो उदाहरण हमारे देश में उन्होंने प्रस्तुत किया, इसका परिणाम ये हुआ कि हम आर्थिक रूप से पर्यटन की दृष्टि से भी इस देश के लोगों को अपनी ध्यान की ओर आकर्षित किया और इससे हम जहां हमारी विरासतों का मान सम्मान गौरव बढ़ा, उसी के साथ हमने अर्थ भी प्राप्त करने की तरफ गया। अभी जैसे हम देखें कि 22 जनवरी के उद्घाटन के बाद लगभग 25 लाख लोगों ने दर्शन श्री राम मंदिर में किया। यह एक उदाहरण है कि हमें अपने विरासतों के प्रति लोगों में सजगता आई है। एकता की भावना की जब उन्होंने बात की तो यह एकता हम देखते कैसे हैं कि हर नागरिक में एक दूसरे की जो सामाजिक खाइयां बनी थी उसको हमें पाटना होगा। हमने अपने संभाव सद्भाव के मार्ग को प्रशस्त करना पड़ेगा। ऊंच नीच की भावना को हमें छोड़ना होगा। हमें एक दूसरे में पहले होना कि हम भारतीय हैं। जैसे हम सभी जब तक भारत में हैं तो यहाँ क्षेत्रवाद, स्थानीयवाद के रूप में जो बटे हैं, जातिवाद में बटे हैं, लेकिन जब वही विदेश या किसी दूसरे देशों में जब हम जाते हैं तो वहां हम पाते हैं कि हम भारत के हैं। तो ये ऐसी बोध हमें यहाँ क्यों नहीं, इसका भी हमें अनुसरण करना चाहिए कि हम सभी एक हैं, एकता से हम अपनी काम करें। पांचवा उन्होंने कहा कि नागरिक बोध, उसके लिए उन्होंने कहा कि देश का चाहे वो क्यों मुख्यमंत्री क्यों न हो, प्रधानमंत्री क्यों न हो, राष्ट्रपति, वो सबसे पहले इस देश का नागरिक। नागरिकता की भाव उसमें होनी चाहिए और उस नागरिकता के लिए उसे अपने कर्तव्य के प्रति दृढ़ होना चाहिए। कर्तव्य की दृढ़ता को हासिल करके ही हम इस देश को इस प्राण के माध्यम से एक नए भारत और विकसित भारत के आत्मनिर्भर भारत की संकल्पना को पूर्ण कर सकते हैं। इसके साथ ही जब उन्होंने कहा कि यह हुआ क्यों नहीं आज तक, तो उसके लिए उन्होंने बताया कि ये तीन मूल, वंशवाद, परिवारवाद और भ्रष्टाचार, ऐसे तीन जो कारण थे, ये तीन कारण हमें विकसित भारत के रास्ते में बाधा बने, इनको दूर करने के लिए हमें इनसे हटना पड़ेगा। तो इसके लिए उन्होंने बताया कि हमें सबसे पहले तो जो राजनैतिक रूप से जो पारिवारिक संप्रभुता बनी हुई है उसको तोड़ना होगा, उससे बाहर आना होगा। फिर उन्होंने कहा कि हमें वंशवाद, जो राजाओं महाराजाओं की जो पीढ़ियां आज भी राजनीतिक रूप से बनी हुई है, उसको भी हमें इस दंश से हटना पड़ेगा। भ्रष्टाचार की जो हमारे अंदर सीमाएं हैं उसको होना का। उन्होंने ये भी कहा कि हम भारत में रहते हैं, कुछ लोग पैसे के लिए, पैसे नहीं, लेकिन कुछ लोग अपने पैसे छुपाने के लिए प्रयास रहते हैं कि मेरा पैसा कैसे, उसके लिए वो तमाम जुगाड़ बना रहे हैं। तो ऐसे भारत की ऐसी मानसिकता जब हमारे भारत से दूर होगी तो हम निश्चित ही एक समृद्ध भारत और सशक्त भारत के रूप में बढ़ सकते हैं। इसके लिए उन्होंने बनाया कि हमें अपने सांस्कृतिक रूप से, आर्थिक रूप से और सामाजिक रूप से यह हमारी चेतना जागृत होना चाहिए कि हम भारत को कैसे आर्थिक रूप से समृद्ध कर सकते हैं। उसके लिए हमें जिस रूप में जो भी कार्य है उसको बड़ा समझ के करना चाहिए, उसको छोटा नहीं समझना चाहिए। समाज में एक भावना, कोई भी, चाहे वो पर्व हो, चाहे वह कोई आ, सामाजिक कार्य क्यों न हो, उसके प्रति हमें अपने दृढ़ता से एक भाव से काम करना चाहिए, मिलजुल के काम करना चाहिए और राजनैतिक रूप से हमें सुचिता की तरफ ध्यान रखना चाहिए। सत्यनिष्ठता की राजनीति पर हमें खड़े होने चाहिए और जब हम सत्यनिष्ठता की राज पर खड़े होंगे तो भारत की संकल्पना को पूर्ण कर सकते हैं, भारत को एक निश्चित राष्ट्र के रूप में विकसित कर सकते हैं और जब भारत विकसित होगा तो हम समृद्ध होंगे और जब भारत समृद्ध होगा तो उससे दुनिया की जो निगाहें हमारे तरफ हैं उसको हमें बढ़ाना होगा। हमें अपनी सामरिक दृष्टि से भी मजबूत करना होगा। हमें सामरिक दृष्टि से भी देखना होगा कि लोगों को जो जो भी देश आज विकसित के रूप में है उनमें सामरिक दृष्टि से विकसित हो, उसी के लिए आत्मनिर्भर भारत की तरफ जैसे हमने तमाम कदम बढ़ा चुके हैं। जैसे अब तमाम ऐसे लड़ाकू विमानों का निर्माण भारत में होने की तरफ आ चुका है, तो यह एक भारत की विकसित भारत की ओर ले जाने के लिए प्रधानमंत्री जी का जो सपना है वो साकार हो रहा है। तो प्रधानमंत्री जी के सपनों को साकार करने के लिए हमें दृढ़ता के साथ, संकल्पना के साथ आगे बढ़ते रहना चाहिए। भारत की उन सभी खाइयों को जिनको प्रधानमंत्री ने पंच प्रण के माध्यम से जो हमारे बीच में प्राण संचार की जो दिया है उसको हम एक्सेप्ट करें और नए भारत के रूप में सोचें। और जब नए भारत का जो दौर खड़ा होगा तो उसमें सभी नागरिक आत्मनिर्भरता की तरफ समृद्ध होंगे। जब आत्मनिर्भर होंगे तो भारत एक सशक्त राष्ट्र के रूप में विकसित होगा और जब विकसित राष्ट्र के रूप में होगा तो हम इस भारत को परम वैभव की जो शक्ति है जिस पर हमें अपनी ओर ले जाना है, वहां पर हम भारत को खड़ा कर सकते हैं। और भारत जब एक विकसित के रूप में खड़ा हो जाएगा तो एक निश्चित ही उस मार्ग को हम प्रशस्त कर पाएंगे।